अजर बेजान के पास क्रैश हो गया था इस हादसे में इरान के विदेश मंत्री आमिर अब्दुलिहान की भी मौत हो गई थी उनकी मौत को लेकर कई तरह के दावे किये गए थे लेकिन एक हाई लेवल जाश में ये पता चला था कि खराब मौसम और हेलिकॉप्टर में खराबी के वजह से रैसी का हेलिकॉप्टर ट्रेश हुआ था लेकिन अब रईसी की मौत को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है जिससे शक की सुईसी थे इसराइल के खूफी एजनसी मोसाद की तरफ गई है रईसी की मौत का इसराइल से क्या कनिक्शन है ये बताने से पहले आपको ये जरूर बता देते हैं कि लेबनान में 17 और 18 सिकंबर दो हजार चौबिस को एक बार में हजारों पेजर डिवाइस और वाके टॉकी में धमाके हुए थे जिन में 49 से ज्यादा लोगों की जान चली गई थी जबकि 3000 से ज्यादा लोग घायल हुए आपको ये भी बता दें कि ये वही पेजर डिवाइस हैं जिनका इस्तमाल हिजबुला के छोटे से बड़े नेता बातचीत के लिए करते हैं और मोसाद इन पेजर डिवाइसों को विसफोटक के साथ मैनुफेक्चर करके इने हिजबुला को सप्लाई कर दिया था जिनने रिमोर्ट कंट्रोल के जरिये ब्लास्ट कराया गया अब इनी पेजर डिवाइस का कनेक्शन रईसी की मौत से जुड़ा है दरसल इरान के सांसत एहमद बक्षयाईश अर्दस्तानी का ये कहना है कि ऐसा भी हो सकता है कि रईसी के पेजर डिवाइस में धमाका होनी के वजह से उनका हेलिकॉप्टर फ्रैश हो गया हो रईसी पेजर डिवाइस का इस्तमाल करते थी हालंकि हिजबुला जिस सरहे का डिवाइस इस्तमाल करता है वो उस सरहे का पेजर इस्तमाल नहीं करते थे हिजबुला जिन पेजर डिवाइस का इस्तमाल करता है तहरान उनकी खरीद से जुड़ा हुआ था इरानी सांसत ने आगे बताया कि निश्चित रूप से रानी सीना ने हिजबुला की पेजर डिवाइस खरीद और इसके बाद भूने का ने भाई हमारी एजिंसियों को भी इस मामले की जाच करने चाहिए आपको बता दे के पिछले हफते ही सोशल मीडिया पर रैसी के एक तस्वीर वाइरल हुई थी जिसमें वो एक पेजर डिवाइस इस्तमाल करते हुए दिख रहे हैं उनकी ये तस्वीर इराकी संसत के स्पीकर मुहमद अलहलबूसी के साथ थी इस तस्वीर में पीछी टेबल पर एक पेजर डिवाइस रखा हुआ नजर आ रहा है हलंकि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि जो पेजर हिजबुल्ला इस्तमाल करता है क्या वही ब्राण रैसी भी इस्तमाल करते थे हलंकि इरानी एजेंसियों ने रैसी की मौत का कारण खराब मौसम बताया था जिसके वजह से हलिकॉप्टर प्रैश हुआ वह इरानी मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि सुप्रीम बोर्ड आफ दी जनर्रल स्टाफ और आर्म फोर्स ने भी अपनी अंतिम रिपोर्ट में घने कोहरे को दुरगटना का कारण माना है रिपोर्ट में इस दुरघटना के लिए इलाके में वसंत मौसन के दौरान जटल जल वायू और वायू मंदलिया परिस्थितियों को जिमेदार ठहराया गया जिसके वजह से घना कोरा चा गया और रईसी का हेलिकॉप्टर पहार से टकरा गया